हेलो एवरीवन, आप सभी ने देख लिया होगा कि UPPCS ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है। एंड अगर हम डेट्स की बात करें, जो सबसे इम्पॉर्टेंट डेट्स हैं जो आपको मार्क करना है, अगर जुडिशरी वाले हैं तो इस डेट को ध्यान रखिए एंड इनका मेंस यहाँ होगा। अगर हम UPPCS की बात करें तो फोर्टीन्थ ऑफ मई 2023 ये डेट होगा हमारा प्रिलिमिनरी, जो प्रारंभिक परीक्षा होती है प्री का एग्ज़ाम, ये फोर्टीन्थ मई को कैलेंडर में कैलेंडर में लिखा गया है and fourteenth May May will be the exam. उसके बाद अगर हम मेंस की बात करें तो मेंस का जो डेट यहाँ पे निर्धारित किया है वो है ट्वेंटी थर्ड सितंबर 2023। तो प्री और मेंस के बीच में exactly round about four months and seven days का गैप है। Four months and seven days, this is probably the maximum gap आयोग ने हमको दिया है सिंस 2018। जब लास्ट टाइम पैटर्न चेंज हुआ था तो पैटर्न चेंज होने के समय पे इतना लंबा गैप दिया गया था। 2018 के बाद से ये पहला साल है 2023 वाला एग्जाम जहाँ पे इतना लंबा गैप दिया है प्री और मेंस के बीच में। So there are two option, अभी भी ऑप्शनल हट रहा है कि ऑप्शनल रहेगा, इसकी अभी तक हमें क्लैरिटी नहीं है। पर अगर हम देखें तो there are two options जहाँ पे, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि ऑप्शनल हटने के बारे में अभी भी चर्चा है। अगर हम UP for civil services academy वाले सर की बात करेंगे तो उन्होंने कहा था कि कैबिनेट ने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया है कि ऑप्शनल को हटाना नहीं है and optional will remain in 2023। But there, there are also news कि आयोग के जो चेयरमैन है, चेयरमैन की मीटिंग हुई है योगी जी के साथ में एंड ये प्रपोजल अभी भी रखा गया है। There are different people, different experts in the meeting, जहाँ पे कमेटी, फॉर्मल कमेटी नहीं है, but these are the top, top people जिनकी मीटिंग हो रही है फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड्स। तो अभी भी ऑप्शनल हटने के चांसेस अभी भी बने हुए हैं। So there are two options कि ऑप्शन या तो रहेगा जहाँ पे हमें ऑप्शनल की तैयारी करनी है, या फिर ऑप्शनल रिमूव हो सकता है। अब इन दोनों, इन दोनों केस में आपको क्या करना है, so you need to be you know, strategize इस तरीके से करना है कि you will get the maximum benefit out of the decision. तो बेसिकली देखिए, ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है, 3 से 4 दिन में मैटर क्लियर हो जाएगा। जस्ट 3 से 4 दिन की बात है इसमें। तो जो लोग अभी भी मुझे टेक्स्ट कर रहे हैं, अ, अ, पर्सनल, अ, डीएम कर रहे हैं, उन लोगों के लिए ये वीडियो है। आप लोग को बता देना चाहती हूँ मैं कि प्लीज़ थोड़ा सा आप लोग को पेशेंस रखना पड़ेगा, because देखिए जो भी डिसीजन लिया जाएगा वो आप लोगों की भलाई और मैक्सिमम स्टूडेंट के बेनिफिट को देख, देखते हुए लिया जाएगा।
बहुत सारे यूज एंड क्राइज थे, आज से नहीं 2018-19 से चलता आ रहा है। स्टूडेंट्स लोग डिफरेंट काइंड्स ऑफ डिमांड कर रहे हैं, उन डिफरेंट काइंड्स ऑफ डिमांड की लिस्ट प्रिपेयर होके ही आयोग जो भी चेंजेस लेके आएगा, अ, तो सारे डिमांड्स को कंसिडर करके जो भी मोस्ट वैलिड डिमांड होगा उसके ऊपर चर्चा करते हुए वो चेंजेस लाने की संभावना है यहाँ पे। सो कंसिडरिंग that fact, हो सकता है कि यूपी, अ, स्पेशल ऐड हो जाए। What ever the case में भी आप लोग को बिल्कुल भी वरी नहीं करना है। तो let me tell you very frankly, because when I started my mentorship batch, वो मेंटरशिप बैच सिर्फ मेंस के बच्चों के लिए था। इफ़ यू वांट, मैं उनकी टेस्टिमनीज ला दूँगी आप लोगों के लिए। You can ask them within a period of two and half months, within a period of two and half months बच्चे, वो बच्चे ज्वाइन किए थे मुझे, specially I have chosen those people जिन्होंने मेंस का एक बूंद भी नहीं पढ़ा है। They were stuck in the cycle जो कि प्री के साइकिल में थे, उन्होंने मेंस का कुछ भी नहीं पढ़ा था, ना उनके पास में नोट्स थे, ना ही उन्होंने कभी भी मेंस स्पेसिफिक स्टडी की है। उन लोगों ने टू एंड हाफ मंथ्स पे सारे G S four, one, two, three and four, ये चारों जी एस फोर को नोट्स के साथ में कंप्लीट किया है and side by side more than six test भी दिए हैं। So the mentorship batch started I think August third if I am not mistaken, and September, पूरा September and October sixteenth was the date जब टोटल मिला के छः टेस्ट हमने ऑलरेडी कंडक्ट कर लिए थे, जहाँ पे स्टूडेंट्स लोग, लोगों ने लिटरली हार्ड वे जाके, शॉर्टकट हमने नहीं अपनाया था, हम लोगों ने ट्रेडिशनल हैंड से नोट मेकिंग, अ, वाला जो प्रोसेस होता है, अपने हाथों से नोट्स लिखना, सिलेबस को कवर करना, ये सारा प्रोसेस टू एंड हाफ मंथ्स में हमने कंप्लीट किया था। तो मैं अभी भी आपको बता दूँ, if you are getting four, अगर हमको चार महीना और सात दिन मिल रहा है, this is more than enough for you to prepare for anything. अगर आप ऑप्शनल की भी बात करते हैं तो चाहे आपका कोई भी ऑप्शनल हो, ह्यूमैनिटी बैकग्राउंड्स वाले हो या फिर टेक्निकल बैकग्राउंड वाले हो, आ, आपके ऑप्शनल में लास्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स में जो क्वेश्चन आए थे, अगर आपने इसका मॉडल आंसर प्रिपेयर किया है तो आपका ऑप्शनल पेपर अच्छा जाएगा। मैंने खुद ने दिया है, I did not trust the process, मैंने ये प्रोसेस को ट्रस्ट नहीं किया था, मैंने एडिशनल स्टडीज़ भी की थी, बाकी वो एडिशनल स्टडी कुछ काम नहीं आई, जो मैंने प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व किया था उसमें से ही डायरेक्टली क्वेश्चंस आए हैं। और जबकि ज-, हालाँकि मैं बिल्कुल भी ढंग से प्रिपेयर्ड नहीं थी, उसके बाद भी ऑप्शनल में ठीक ठाक मार्क्स आए हैं। You have seen my marksheet, so you all know कि ऑप्शनल का पेपर सिर्फ प्रीवियस ईयर से होता है। और प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करने में मुझे कितना टाइम लगा, तो it was round about twenty days. Twenty days में भी मैं पर डे फाइव आवर्स ऑप्शनल को देती थी और बाकी फाइव टू सिक्स आवर्स में जीएस को देती थी एंड वन आवर हिंदी को देती थी।
इसके साथ साथ में वन आवर में एग्जाम्पल्स वगैरह, जो भी एग्जाम्पल होता है, डेटा है, वो उसको मगअप करना, पेरीफेरल चीज़ों को करना, उस पर देती थी। तो दिन का पाँच घंटा बीस दिन भी अगर आप देते हैं तो आपका प्रीवियस ईयर पेपर तैयार हो जाएगा। लिख के तैयार नहीं होगा, बट एटलीस्ट आप कंटेंट को कलेक्ट कर लेंगे, एक जगह पे सेग्रीगेट एंड सॉर्ट आउट कर सकते हैं। इसलिए four, four and four, four month and seven days जो आपको मिल रहा है, प्लीज़ ट्रस्ट मी, ये मोर देन इनफ है for you to prepare for mains. तो अभी आपके लिए क्या है, अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको वेट करना है कि हम प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाने हैं। जब हमको क्लैरिटी मिल जाएगी उसके बाद प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाएँगे। बट मीनवाइल आप क्या कर सकते हैं, प्लीज़ CURRENT AFFAIRS पे फोकस करिए। मंथली CURRENT AFFAIRS बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, अभी आपके पास में टाइम है, लास्ट मिनट दृष्टि का वेट मत करिए, CURRENT AFFAIRS पे फोकस करिए। CURRENT AFFAIRS की जो मंथली मैगजीन होती है या मतलब मंथली वाला जो भी, जो भी चैनल आपको कवर करा रहे हैं, अ, जो, जो क्वेश्चन एंड आंसर के माध्यम से कवर करा रहे हैं, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज वाले हैं, इसके साथ साथ में घटना सार है, स्पीडी है, जो भी आपको मंथली मैगजीन कवर करा रहे हैं या फिर क्वार्टरली अगर आपको कवर करना है तो क्वार्टरली भी पिक कर सकते हैं। वैसे करते करते आप CURRENT AFFAIRS पे ध्यान दीजिए। स्टार्ट विथ your ghatnachakra, किसी भी एक ghatnachakra पिक, को पिकअप कर लीजिए। तो अगर आप CURRENT AFFAIRS को देते हैं तो one hour CURRENT AFFAIRS, two hours ghatnachakra अगर आप देते हैं, टू से थ्री आवर्स लिख लीजिए, कोई भी एक ghatnachakra, अ, को, अ, साइड, साइड कर लीजिए। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, जो बचे हुए पाँच से छः घंटे हैं उसमें आप सेफली मेंस की प्रेपरेशन कंटिन्यू कर सकते हैं। जिन्होंने आंसर राइटिंग नहीं की है, I will suggest you all answer writing करिए। आपको आंसर राइटिंग करने के बाद ही समझ में आएगा कि वेयर you stand. Syllabus कभी भी कंप्लीट नहीं होने वाला है, आप जिससे पूछना है पूछ लीजिए। Fifty percent as long as you know somewhere about पचास से साठ वर्ड अगर आपको टॉपिक के बारे में पता है तो स्टार्ट राइटिंग आंसर। अगर आपको पूरा सिलेबस में कंफर्टेबल नहीं है आंसर राइटिंग के लिए तो आप pick, pick some topics, disaster management pick कर लीजिए या फिर प्लेट टेक्टोनिक पिक कर, पिक कर लीजिए, पावर्टी पिक कर लीजिए, हंगर पिक कर लीजिए। इस तरीके से टॉपिक पिक करिए और टॉपिक पिक करके पचास से साठ वर्ड में उसे प्रिपेयर करिए कि क्या चैलेंजेस हैं, अ, गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स लिए हैं, what are the schemes for it और क्या वे फॉरवर्ड हो सकते हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर। उस तरीके से आप बैकग्राउंड बना के चीज़ों को पिक करिए and start writing answers. Safely आप जनवरी के मंथ में आंसर राइटिंग कर सकते हैं। अगर ऑप्शनल की क्लैरिटी नहीं है तो क्या हुआ, G S one two three four भी तो है जो आपको प्रिपेयर करना है। तो G S one two three four के लिए जब तक आपको जिस चीज़ में क्लैरिटी नहीं मिल रही है उसे साइडलाइन कर दीजिए और जो आपके हाथ में है, आपके हाथ में जी एस वन से लेके जी एस फोर है, आपके हाथ में प्री है, प्री का आपका स्टैटिक है एंड then pre का आपका CURRENT AFFAIRS है, इस पे फोकस करिए। Once we get the clarity I will bring the time table, I will bring the time table most effective one जो कि मैं खुद फॉलो करने वाली हूँ and trust me that is gonna help. और वो बहुत बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल टाइम टेबल होगा।
But I will only bring that time table once I get the clarity कि आयोग चाह क्या रहा है। कॉन्फर्मेशन एक बार मिल जाएगी, उसके बाद आपका टाइम टेबल, अ, प्रॉपरली लेके आया जाएगा। I will wait for three to four days. अगर थ्री टू फोर डेज में क्लैरिटी नहीं मिल रही है तो I will bring a detail time table कि आपको rest of the days in the month of January और फेब्रुवरी में आपको क्या करना है, that so that हम सेफली मेंस का भी थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहें और प्री का भी प्रॉपर तरीके से तैयारी कर सकें, वो सारा चीज़ें हम टाइम टेबल में डिस्कस करेंगे। So please wait for it. And ऐसा पॉसिबिलिटी है कि ऑप्शनल चेंज होगा, because अगर इतना लंबा समय मिला है तो इतना लंबा समय लास्ट टाइम 2018 में मिला था जब आयोग ने चेंजेस लेके आने वाले थे, तो हो सकता है इस बार भी चेंजेस आए। किस टाइप का चेंज होगा, क्या वो ऑप्शनल में ही चेंज होगा या फिर they are adding additional paper, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। But there is some changes which we can expect because इतना लंबे समय हमें मिला है। Will wait for the clarity. जब तक जिस वाले पोर्शन में आपको क्लैरिटी है वो वाली चीज़ें, आ, पढ़ना स्टार्ट करिए और पढ़ना कंटिन्यू करिए।